नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। पश्चिम बंगाल में शिक्षक भर्ती घोटाले में mamata banerjee सरकार में मंत्री Partha Chatterjee और साथ ही उनकी करीबी arpita mukherjee के ठिकानों से करोड़ों रुपए कैश और साथ ही जो सोने की बरामदगी हुई है, उसके बाद अब mamata banerjee और उनकी सरकार मुश्किल में फंसती नजर आ रही है। खेला होने के आसार भी पश्चिम बंगाल में नजर आ रहे हैं। दरअसल Partha Chatterjee और arpita mukherjee को ED ने गिरफ्तार कर लिया है। वहीं mamata banerjee पर भी लगातार दबाव बढ़ रहा है कि अब Partha Chatterjee को पार्टी और तमाम जो पद उन्हें मिले हुए हैं उससे बर्खास्त किया जाए, उससे हटाया जाए। विपक्ष और तमाम जो दूसरे लोग हैं वो ये मांग कर रहे हैं, BJP की लगातार ये मांग है। लेकिन इन सब के बीच अब TMC के जो राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं Kunal Ghosh, उन्होंने दरअसल ये कहा है कि पार्थ को TMC के सभी पदों से बर्खास्त किया जाए। इसे लेकर Kunal Ghosh की ओर से एक ट्वीट भी किया गया जिस पर सियासत बेहद ज्यादा गर्मा गई है। दरअसल TMC के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं Kunal Ghosh, जिन्होंने कहा है कि Partha Chatterjee को मंत्री पद से बर्खास्त किया जाए। इसके साथ ही उन्हें पार्टी से निकालने की मांग भी Kunal Ghosh की ओर से की गई है। उन्होंने यहां तक कह दिया कि अगर मेरा बयान गलत है तो मुझे निकाल दिया जाए। तो उस तरह से अब TMC के भीतर ही दरअसल इस पूरे घोटाले को लेकर कहीं ना कहीं ये बगावती सुर नजर आ रही हैं। इस तरीके से अब TMC के प्रवक्ता ही ये साफ तौर पर कह रहे हैं कि Partha Chatterjee को जो तमाम पद मिले हुए हैं उनसे हटाया जाए जब तक कि इस पूरे मामले की जांच नहीं हो जाती। इतना ही नहीं, TMC के मुखपत्र जागो बांग्ला में Kunal Ghosh ने यह भी कहा था कि अर्पिता के घर से कैश की बरामदगी से पार्टी का अपमान हुआ है। पब्लिक डोमेन में Partha Chatterjee क्यों नहीं कह रहे हैं कि वो निर्दोष हैं, ये भी उनकी तरफ से कहा गया। उन्होंने कहा कि आखिर ऐसा करने से Partha Chatterjee को क्या रोक रहा है कि वो ये नहीं कह पा रहे हैं कि मैं निर्दोष हूं। तो साफ तौर पर सवाल जो है वो Partha Chatterjee पर Kunal Ghosh की ओर से खड़े किए गए हैं। लेकिन इसी के साथ साथ मुख्यमंत्री mamata banerjee और अपनी ही सरकार को कटघरे में भी खड़ा किया गया है कि आखिर शिक्षक भर्ती घोटाला जिसमें लगातार छानबीन हो रही है, लगातार ED छापेमारी कर रही है और एक के बाद एक बड़े और चौंकाने वाले खुलासे हो रहे हैं। अब 27 करोड़ रुपए की कैश बरामदगी हुई है, एक बार फिर जो छापेमारी हुई है। तो इन सब के बीच अब TMC के प्रवक्ता Kunal Ghosh ही ये मांग कर रहे हैं कि दरअसल Partha Chatterjee को तुरंत मंत्रालय और पार्टी के सभी पदों से हटाया जाना चाहिए। इसको लेकर TMC के महासचिव Kunal Ghosh ने ट्वीट भी किया था और कहा कि Partha Chatterjee को तुरंत मंत्रालय और पार्टी के सभी पदों से हटाया जाना चाहिए, उन्हें निष्कासित किया जाना चाहिए। अगर इस बयान को गलत माना जाता है तो पार्टी को मुझे सभी पदों से हटाने का पूरा अधिकार है। मैं हमेशा पार्टी का एक सिपाही बना रहूँगा। ये Kunal Ghosh की ओर से बड़ा बयान दिया गया है और उनके इस ट्वीट के बाद पश्चिम बंगाल से लेकर राजधानी दिल्ली तक सियासत बेहद गरमाई और TMC में हलचल शुरू हुई, जिसके बाद mamata banerjee के भतीजे abhishek banerjee ने दरअसल Kunal Ghosh से न सिर्फ बातचीत की बल्कि एक मीटिंग भी बुलाई और इस मीटिंग में abhishek banerjee ने Kunal Ghosh को भी बुलाया, जिसके बाद Kunal Ghosh ने एक ट्वीट किया और लिखा कि मैंने अपने पहले के ट्वीट में अपनी राय व्यक्त की थी, अब पार्टी ने इस मुद्दे को उठाया है। abhishek banerjee ने आज शाम पांच बजे TMC भवन में पार्टी की बैठक बुलाई। मुझे उस बैठक में शामिल होने के लिए कहा गया, इसलिए जब TMC के अधिकारियों ने मुद्दे को ध्यान में लिया है तो मैं अपना ये ट्वीट डिलीट कर रहा हूं। तो इस तरह से Kunal Ghosh ने अपना ये ट्वीट भी डिलीट कर दिया। लेकिन सवाल यही है कि दरअसल पश्चिम बंगाल में mamata banerjee सरकार में जिस तरह से ये घोटाला हुआ है, जिस तरह से mamata banerjee सरकार में मंत्री Partha Chatterjee की गिरफ्तारी हुई है, Arpita Mukherjee जिनके घर से करोड़ों रुपए की बरामदगी लगातार हो रही है, करोड़ों रुपए का कैश मिला है, सोना बरामद हुआ है और इस तरह से वो लगातार खुलासे कर रही हैं कि किस तरह से Partha Chatterjee ने उनके घर को मिनी बैंक बनाया हुआ है। इतना ही नहीं, खुलासा ये भी हुआ है कि दो डायरी मिली है, जो एक ब्लैक डायरी है वो बंगाल का जो हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट है उसकी डायरी है। तो इस तरह से Partha Chatterjee ने शिक्षा मंत्री रहते हुए किस तरह से इस घोटाले को अंजाम दिया है, ये कहीं ना कहीं खुलासे इस पूरे मामले में हो रहे हैं। उन्हें गिरफ्तार किया जा चुका है, पूछताछ लगातार उनसे हो रही है, लेकिन अभी भी Partha Chatterjee को किसी भी पद से निष्कासित नहीं किया गया है, किसी भी पद से नहीं हटाया गया है। अभी भी वो मंत्री बने हुए हैं और यही वजह है कि Kunal Ghosh की ओर से ये ट्वीट किया गया। हालांकि जब TMC के वरिष्ठ नेताओं ने संज्ञान लिया तो उसके बाद उन्होंने ट्वीट को डिलीट कर दिया। लेकिन आपको ये बता दें कि दरअसल Partha Chatterjee की गिरफ्तारी हुए लगभग छह दिन हो चुके हैं, लेकिन उनका पार्टी में महासचिव पद, उद्योग, सूचना प्रौद्योगिकी और परिषद विभाग, वाणिज्य मंत्री पद बरकरार है। विपक्ष Partha Chatterjee को बर्खास्त करने की मांग कर रहा है। BJP लगातार ये मांग कर रही है कि Partha Chatterjee को मंत्री पद से बर्खास्त किया जाए। इस बीच पार्थ ने भी मंत्री को मिलने वाली गाड़ी जो है वो लौटा दी है। साथ ही खबर ये भी सामने आ रही है कि दरअसल आज एक मीटिंग होनी है जिसमें Partha Chatterjee से जुड़े फैसले mamata banerjee ले सकती है। माना यह जा रहा है कि mamata पार्थ को तीनों विभागों के मंत्री पद से हटा सकती है, लेकिन अभी तक उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है और इस तरह से लगातार BJP हमलावर है और इस तरह से अब उन्हीं की पार्टी के जो नेता हैं वो इस तरीके से हमलावर हैं। और Kunal Ghosh जो कि Trinamool Congress के ही प्रवक्ता हैं, उन्होंने साफ तौर पर पहले भी इस बात को कहा है कि Partha Chatterjee पर जो आरोप लगे हैं इस पर या तो Partha Chatterjee ही सफाई दे, वो बताएं कि आखिर उन्होंने घोटाला किया है या नहीं। अगर नहीं किया है तो वो बोलें कि मैं निर्दोष हूं। आखिर ये बोलने में क्या जाता है, ये भी सवाल उनकी तरफ से किया गया है। साथ ही ये भी मांग mamata banerjee से वो कर चुके हैं कि Partha Chatterjee को जांच पूरी होने तक सभी पदों से हटाया जाए। Kunal Ghosh ने ये भी कहा कि अगर mamata दीदी को मेरा बयान गलत लग रहा है तो मुझे भी हटा दें। लेकिन Kunal Ghosh जो हैं वो दरअसल Trinamool Congress के जो महासचिव हैं, जो mamata banerjee के भतीजे हैं abhishek banerjee, उनके बेहद करीबी माने जाते हैं। तो ऐसे में सवाल यही है कि क्या Kunal Ghosh ने इस तरह से abhishek banerjee के कहने पर इस ट्वीट को डिलीट किया है? अगर ऐसा है तो कहीं ना कहीं इतना जरूर है कि इस पूरे घोटाले के सामने आने के बाद और इस पूरे घोटाले में इस तरीके के खुलासे होने के बाद जो करोड़ों रुपए का कैश बरामद हो रहा है, जो सोना बरामद हो रहा है, जिस सवाल का जवाब ED खोज रही है कि आखिर Partha Chatterjee या फिर arpita mukherjee, जिनके घर से ये करोड़ों रुपए का कैश बरामद हुआ है, आखिर वो कहां से आया है, किन लोगों से ये पैसा वसूला गया है। इन्हीं सवालों के जवाब जो है लगातार Partha Chatterjee और arpita mukherjee से जानने की कोशिश ED के अधिकारी कर रहे हैं। इस पूरे मामले में ये पूरा घोटाला न सिर्फ Partha Chatterjee तक सीमित है, बल्कि माना यह जा रहा है कि इस पूरे घोटाले में TMC के कई बड़े नेताओं के नाम आने वाले वक्त में सामने आ सकते हैं। कई नेताओं से पूछताछ भी हुई है। तो इस तरह से ये पूरा घोटाला उजागर हुआ है। वहीं BJP लगातार सवाल उठा रही है। BJP के जो नेता हैं और साथ ही पश्चिम बंगाल विधानसभा में विपक्ष के नेता हैं शुभेंदु अधिकारी, वो लगातार mamata banerjee पर सवाल उठा रहे हैं। उन्होंने राजभवन में राज्यपाल ला गणेशन से भी मुलाकात करके उद्योग, वाणिज्य और संसदीय मामलों के मंत्री Partha Chatterjee को मंत्री पद से हटाने की मांग की है। उन्होंने ये सवाल उठाया है कि इतनी सूचना और सबूत के बावजूद मुख्यमंत्री mamata banerjee ने Partha Chatterjee के खिलाफ कोई कदम क्यों नहीं उठाया है। आपको ये भी बता दें कि इस पूरे घोटाले पर खुलासे लगातार हो रहे हैं, कैश लगातार मिल रहा है। इससे पहले जो छापेमारी हुई थी उसमें 21 करोड़ रुपए की कैश बरामद हुआ था और उसके बाद अब एक बार फिर कि arpita mukherjee हैं जो कि Partha Chatterjee की करीबी हैं। दरअसल arpita mukherjee के घर पर जो दोबारा ED ने रेड की है उसमें दूसरे घर पर ये रेड हुई है दरअसल, और उसमें 27 करोड़ रुपए कैश मिला है। साथ ही 5 किलो गोल्ड भी जब्त किया गया है। तो ED ने दरअसल बुधवार की शाम जो बेलघरिया स्थित उनका दूसरा फ्लैट है वहां रेड की थी, जिसमें इस तरह से ये कैश की बरामदगी हुई है। तो इस तरह से एक के बाद एक खुलासे इस पूरे मामले में हो रहे हैं। लगातार जो राज हैं कहीं ना कहीं इस पूरे घोटाले से जुड़े हुए वो निकलकर सामने आ रहे हैं। लेकिन इस बीच सवाल यही है कि क्या ये पूरा शिक्षक भर्ती घोटाला जिसमें mamata banerjee सरकार में मंत्री Partha Chatterjee की गिरफ्तारी हुई है, ये mamata सरकार के लिए एक खेला साबित होगा? क्या mamata banerjee सरकार के लिए मुश्किलें बढ़ेंगी? क्योंकि अब ये माना जा रहा है कि Kunal Ghosh के इस ट्वीट के बाद अब TMC के भीतर भी बगावत के सुर नजर आने लगे। हालांकि इससे पहले जो BJP के नेता हैं पश्चिम बंगाल में मिथुन चक्रवर्ती, उनकी ओर से एक बड़ा दावा किया गया है। उनकी तरफ से कहा गया है कि TMC के करीब करीब 21 विधायक ऐसे हैं जो डायरेक्ट उनके संपर्क में हैं और वहीं कई विधायकों के अपने साथ होने का दावा मिथुन चक्रवर्ती की ओर से किया गया है। तो इस तरीके की खबरें भी लगातार पश्चिम बंगाल से सामने आ रही है। खबरों में कितनी सच्चाई है ये आने वाले वक्त में पता चलेगा, लेकिन फिलहाल इतना तय है कि इस पूरे शिक्षक भर्ती घोटाले में ED के इस रेड के बाद Trinamool Congress दिलखिलाई हुई है। mamata banerjee Partha Chatterjee को बचाने की भरपूर कोशिश, लेकिन वहीं Kunal Ghosh कहीं ना कहीं उनकी ही पार्टी के प्रवक्ता TMC की पोल खोल रहे हैं और वो कह रहे हैं कि अगर ये ट्वीट, ये बयान mamata banerjee को गलत लगता है तो वो मुझे पार्टी से निकाल सकती है, लेकिन मैं पार्टी का सिपाही बना रहूंगा। Partha Chatterjee को तमाम पद से निष्कासित किया जाए, ये मांग अब TMC के ही नेता कर रहे हैं। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।